Supreme Court की सबसे बड़ी खबर बताने जा रहे हैं। Supreme Court ने सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के फैक्ट चेकिंग यूनिट के नोटिफिकेशन पर अंतरिम रोक लगा दी है। यानी कि अब सरकार जो सूचनाओं का खुद Fact Check करना चाहती थी, जिसे Supreme Court ने माना कि ये संविधान में दिए गए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण मुद्दा है और इस पर पहले बॉम्बे हाई कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है उसे पूरा हो जाने दिया जाए। हमारे साथ इस मामले में बात करने के लिए Editors Guild of India की तरफ से Supreme Court में पेश हुई Supreme Court की अधिवक्ता नम्रता माहेश्वरी जी हैं। नम्रता जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये बताइए कि ये जो फैक्ट चेकिंग यूनिट थी, इसको लेकर सबसे बड़ी जो कंटेंशन थी, प्रेयर थी, वो आप लोग की क्या थी?
सबसे बड़ी प्रेयर थी कि ये फैक्ट चेकिंग यूनिट की वजह से government would be able to control जो ट्रूथ है। तो अगर मतलब गवर्नमेंट ने कहा कि प्रोजेक्शन फिगर्स एक है and if there was a trained economist who said something else, then the government's version would become the truth. So even if there were trained economist जो जिसने मतलब उस वर्जन को बोला कि ये मतलब is not the truth and there is something else, then the government would be able to control the narrative. तो मतलब ये गवर्नमेंट का ऑलमोस्ट परसेप्शन मैनेजमेंट टूल के तरह यूज हो सकता है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि there was only one truth, it became मतलब जज and jury of the truth.
Editor of Editor Guild of India आया और सभी पत्रकार सरकार की बहुत सारी खबरों को लेकर अपनी बातें रखते हैं, अपनी खोजी पत्रकारिता के आधार पर कहते हैं कि इसमें तथ्य कुछ और हैं। क्या ये सीधे सीधे प्रभावित हो रहा था केंद्र सरकार की इस अधिसूचना के बाद, इस नोटिफिकेशन के बाद?
हाँ, there were, I mean, multiple uh, versions of the truth that have already been existed, and because of this, only one version would become highlighted and would become the thing. So this is why the prima facie view was taken आज Supreme Court की this thing.
अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी कि जो freedom of speech and expression reporters का होता है, जर्नलिस्ट का होता है, पत्रकार, इसको लेकर Supreme Court ने क्या कहा?
Journalist. तो इनफैक्ट Supreme Court ने नोट किया कि you know journalists have multiple sources and for instance there can be many people in the government who can be providing more information to the journalists. And अगर PIB की fact checking unit implement हो तो all those sources would, I mean, uh, मतलब वो रहेंगे नहीं, तो it would just be the PIB's version. तो जर्नलिस्ट फ्रीडम को बहुत इम्पीड करेगा। And if there is any journalist who is critical of the government, जैसे अगर कुछ आर्टिकल लिखा गया कोविड की के बारे में, ग्रोथ प्रोजेक्शंस के बारे में, जो गवर्नमेंट के वर्जन के मतलब खिलाफ था, तो then those things can be taken down, which is obviously very prejudicial to press freedom.
ये बताइए कि सरकार का क्या तर्क था कि वो क्यों इस यूनिट को लेकर आ रही है?
बेसिकली मतलब सरकार का वर्जन था कि there are, I mean because there are so, obviously fake news is a problem. Fake news is a problem. There are obviously things that are, मतलब क्योंकि सोशल मीडिया बहुत वाइडली सर्कुलेट होते हैं चीजें, तो fake news is obviously a problem. So they wanted to say that they wanted to basically, I mean, control the spread of fake news. पर ये नहीं मतलब ठीक है कि अगर कंट्रोलिंग की वजह से मतलब टेक डाउन ऑर्डर्स इशू हो सके, that isn't the correct thing because then that becomes censoring of free speech.
क्या इसको हम इस संबंध में भी कह, कह सकते हैं कि लोकतंत्र के बारे में जो कहा जाता है कि सरकार की आलोचना होनी चाहिए, इससे सरकार के काम में बेहतरी आती है। दूसरा, अगर सरकार कुछ गलत कर रही है तो वो भी लोगों के सामने आना जरूरी है।
Exactly, in a democracy it is important for people to know all versions. मतलब, मतलब ट्रूथ के सब वर्जन्स लोगों को होना चाहिए, स्पेशली क्योंकि इलेक्शन शुरू होने वाले हैं। I mean there should be multiple versions of the truth and public को डिसाइड करना चाहिए कि क्या ट्रूथ है क्या नहीं गलत है। With this fact checking unit obviously that would be stopped.
चलिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। तो Supreme Court से आज की एक ये बड़ी खबर जो निकल कर आई कि भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय यानी कि आईएनबी मिनिस्ट्री के PIB Fact Unit को जो है Supreme Court ने फिलहाल रोक दिया है और मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ इस मामले में सुनवाई कर रही थी और Supreme Court ने यह माना कि ये पूरा मामला जो है वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है और ऐसे में अगर सरकार ही अपने कामों को लेकर Fact Check करने लगेगी तो पत्रकार क्या करेंगे। और ये बहुत बड़ा मामला था और यही वजह है कि Editors Guild of India जो कि भारत में पत्रकारों की सबसे बड़ी और विश्वसनीय संस्था है, उसने इस मामले में Supreme Court का रुख किया था। हम अपने दर्शकों के लिए बता दें कि Supreme Court में न सिर्फ ये एक बड़ी खबर हुई है, लेकिन एक और बड़ी खबर हुई है जो कि केंद्र सरकार के लिए राहत लेकर आई है और वो थी दो नए चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर। दरअसल एसोसिएटेड डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स यानी कि एडीआर ने एक याचिका दाखिल करके जिस तरह से दो नए चुनाव आयुक्त की नियुक्ति हुई, उनकी प्रक्रिया को चैलेंज Supreme Court में किया था। एडीआर का कहना था कि Supreme Court ने अपने आदेश में यह कहा था कि जो चयन समिति होगी उसमें देश के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी होंगे। हालाँकि भारत सरकार ने उस आदेश के को पलटते हुए, बदलते हुए एक नया पैनल बनाया था जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा उनके द्वारा चुने गए कैबिनेट मंत्री के साथ साथ नेता विपक्ष को जगह दी गई थी। और ऐसे में जब अचानक से चुनाव आयुक्त अरुण गोयल ने इस्तीफा दे दिया और उसके बाद चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त के अलावा दो चुनाव आयुक्तों का पद खाली हो गया था, तो तमाम सारे सवाल खड़े होने लगे थे। उसके बाद सरकार ने आनन फानन में दो चुनाव आयुक्त जो कि पूर्व नौकरशाह हैं, जिनमें कि ज्ञानेश कुमार और एस वी सिंधु जो हैं, उनको चयनित किया गया तो ये आरोप लगा खुद नेता विपक्ष अधीर रंजन चौधरी की तरफ से कि सरकार ने उनको एक दिन पहले 200 नामों की सूची दी और जब वो बैठक में दिए गए तो उन्हें जो है 10 मिनट पहले जो है कुछ नामों की सूची दी गई और उन्होंने आकर ये कहा कि सरकार ने खुद कर लिया था कि उसे क्या कहना। और यही वजह थी कि जब Supreme Court में इस मामले में सुनवाई हुई तो एडीआर की तरफ से पेश हुए वकील प्रशांत भूषण ने कहा कि मामला ये नहीं है कि चुनाव आयुक्त गलत है, मामला ये है कि गलत प्रक्रियाओं का पालन हुआ है। हालांकि Supreme Court ने इस याचिका को ये कहते हुए खारिज कर दिया कि देश में लोकसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है और देश अभी जिस मोड़ पर है, ऐसी स्थिति में चुनाव पर रोक लगाना और या इस तरह की प्रक्रियाओं पर रोक लगाना संभव नहीं है, अव्यवस्था पैदा हो जाएगी। और Supreme Court के जस्टिस संजीव खन्ना की इस बेंच ने इस पूरे मामले में सुनवाई की। और आखिरी में दर्शकों के लिए तीसरी खबर, दिल्ली हाई कोर्ट में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की उस याचिका पर सुनवाई हो रही है जिसमें उन्होंने ईडी द्वारा उन्हें पूछताछ के लिए दिए जा रहे समन को चैलेंज किया है। दिल्ली के शराब नीति मामले में अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए ईडी ने 9 बार समन भेजा है। अभी तक दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल नहीं गए हैं और वो कह रहे हैं कि ये सारे समन गैरकानूनी हैं और अगर ईडी उनसे पूछताछ करना चाहती है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करे। हालांकि इस पूरी सुनवाई को दोबारा ढाई बजे रिज्यूम किया जाएगा हाई कोर्ट में, लेकिन कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल के वकील डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी की दलीलों से साफ नजर आ रहा है कि अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तारी का डर है और यही वजह है कि उन्होंने इस मामले में ये कहा है कि ईडी इस मामले में उन्हें ये कहे, आश्वासन दे कि अरविंद केजरीवाल को लोकसभा चुनाव तक गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और ये राजनीतिक दृष्टि से इस पूरे मामले में समन दिया जा रहा है। और एक बड़ी बात ईडी ने इस पूरी सुनवाई के दौरान कहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के खिलाफ ईडी के पास पर्याप्त दस्तावेज और सबूत मौजूद हैं। तो ऐसे में ये सुनवाई चलती रहेगी, लेकिन आज टाइम्स नाउ Navbharat पर आप सभी बड़ी खबरें जो कि कानून से जुड़ी हुई हैं, Supreme Court, हाई कोर्ट या कानून की सभी बड़ी खबरों के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए हर बड़ी खबर टाइम्स नाउ Navbharat पर।